एमेज़न और फ्लिपकार्ट पे सेल शुरू हो चुका है गाईस जिनने भी लाप्टॉप खरीदना है राइट टाइम है खरीद सकते हो स्पेशली जिनने गेमिंग लाप्टॉप्स खरीदना है प्राइजस चार से पार्च हजार डाउन हो चुके हैं और बैंक ओफर अपला सब्सक्राइब जरूर कर लेना हम ऐसे वीडियो आपके लिए बनाते रहते हैं इस लिश्ट का जो पहला लाप्टॉप है 50,000 रुपीज का है नॉर्मल डेज में 53,000 प्राइस पॉइंट पर यह आविलेबल रहता है और यह लाप्टॉप हमने कई वीडियो में रेकमेंड क कर सकते हो और इसमें जो प्रासेसर देखने मिलता है 50,000 के प्राइस पॉइंट पर वह राइजन 5 5600H काफी अच्छा प्रासेसर है प्राइस पॉइंट की हिसाफ से और 50,000 की स्पेशली बात करें ना तो दो तीन ऑप्शन ही अविलेबल है उनमें से भी सबसे सस्ता यह 512GB के SHD है अगें एक्स्पांड कर सकते हो के एक्स्ट्रा स्लोट प्रेजेंट है 120Hz का रिफ्रेश्ट रेट है बैकलिट कीबूर्ड प्रेजेंट है और तीन मैने का गेम पास भी देखने मिल जाता है 2.2kg यह वे करता है 50,000 के हिसाब से कोई भी इसमें शिकायत नहीं है ख ट्रिक्ली अंडर 60,000 ही खरीदना है तो यह लापटॉप कंसिडर कर सकते हो इसका नाम है Acer Aspire 5 यह लापटॉप गईस मोस्ट सेलिंग लापटॉप में से एक है इसमें जो प्रोसेसर देखने मिलता है अगें आई 512 जनरेशन लेटेस्ट प्रोसेसर है बट टी सीरीस का प फीजर करता है तो फुल फेच ट्रिपल ए टाइटल्स गेम खिलना है तो यह लापटॉप रेकमेंडेड नहीं है बट नॉर्मली आपको अगर हैवी सॉफटर्स रन करना है तो यह लापटॉप काफी ज्यादा अच्छा है नॉर्मल डेज में यह 60,000 रुपीज का मिलता है सेल के दौरान यह 54,990 में मिल रहा है 55,000 रुपीज के हिसाब से काफी अच्छा लापटॉप है खरीज सकते हो और एवन 55,000 पे आपको 16GB RAM वेरियंट देखने मिल रहा है यह अच्छी बात है इस लापटॉप में भी MS Office तो नहीं देखने मिलता बट गईस बैकलेट कीबोर है 12,450H अच्छा प्रासेर है प्राइस पॉइंट के हिसाब से है प्राइस पॉइंट इसका 62,890 है करेंटली नॉर्मल देज में 66,000 के प्राइस पॉइंट पर अविलेबल है इवन आप अगर बैंक ओफर अपलाय करते हो तो 60,000 के नीचे भी आप इसे ले सकते हो RGB का RAM देखने मिलता है एक्सपांड कर सकते हो 512GB के SSD है अगेन एक्सपांड कर सकते हो प्रासेसर काफी अच्छा है जो ग्राफिक काड है वो आपको नॉर्मल ही देखने मिलता है GTX 1650 144 और रिफ्रेश रेट है और बहुत कमी गेमिंग लाप टॉप है जिसमें आपको MS Office का सब्सक्रिप्शन मिलता है उन में से यह एक है पर्फेक्ट मशीन है डेफिनेटली इसे कंसिडर कर सकते हो अब जिनका भी वजट 70,000 रुपीस तक जा सकता है उनके लिए एक जाना चाहेंगे जो हम पर्सनली यूज कर रहे है इसका नाम है एसर नाइट्रो फाय आइफार 12 जनरेशन का प्रोसेसर है बट ट्वेल 500 एच प्रोसेसर है उसकी परफॉमेंस काफी ज्यादा अच्छी है बारा को शूला थेडिये फीचर करता है और आर्टिक्स 3050 है इसमे के दौरान अविलिबल है और नॉर्मल डेज में अल्मोस 74,000 तक टच हो जाता है बट इसका जो 16GB वेरेंट है वह ज्यादे इंट्रेस्टिंग है क्योंकि नॉर्मल डेज में 78,000 के प्रैस पॉंट पर अविलिबल होता है और सेल के दौरान गैस अभी 73,990 के प्रैस है जो बाकि सारे गेमिंग लापटाप इस प्रैस पॉंट पर मिस आउट कर जाता है सबसे पहले तो यहाँ पर फोर जोन आजीबी कीबोर देखने मिलता है आपकी साफ से अब कर सकते हो यह चीज़े इस प्रैस पॉंट पर शायद ही कोई और ब्रैंड कर रहा है और ग्रेट प्रैस पॉंट है जहाँ पर आप इसे खरीज सकते हो अब 90,000 की बात करता है जिने भी 90,000 के अंडर लापटाप खरीदना है तो अगेन HP Victus खरीज सकते हो इसमें जो प्रोसेसर है वो काफी अच्छा देखने मिलता है आई 712 जनरेशन का प्रोसेसर है वो भी 12650 ए आता है और यहां पर जो प्राइस पॉंट है इसका नॉर्मल डेज में 88,000 रुपीज होता है और सेल के दौरान 80-990 में अवेलिबल है तो अच्छे प्राइस पॉंट पर आपको काफी अच्छा प्रोसेसर देखने मिल रहा है कंसिडर कर सकते हो जिने भी राइजन प्रोसे है तो एसर नाइट्रो 5 खरीज सकते हो गाईस यह परफेक्ट लापटाप है आई 712 650 एच है काफी पावफुल प्रोसेसर है यहां पर जो ग्राफिक कार्ड देखने मिलता है वो आर्टी एक्स 3070 टी आई है 140 वाट टीजीप है इसकी काफी पावफुल ग्राफिक कार्ड य देखने मिलती है अगें जेन 4 एसेडी है डिस्प्ले आपर QHD रेजलूशन का देखने मिलता है और इस लापटाप का जो रीफ्रेश्ट रेट है वो 165 हर्ट है इस परफेक्ट लापटाप है एक लाग रुपे के हिसाब से नॉर्मल डेज में इसकी प्राइस एक लाग दस से चाहल करना